दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से LTS में स्वागत है। आज हम कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग की ऐसी दो कंपनियों का चुनाव कर रहे हैं और दोनों कंपनियां मुझे ऐसा लगता है कि भविष्य में आपको बहुत बड़ा रिटर्न बना के देंगी। उसका कारण है और क्रमशः हम उनके बिजनेस पे, उनके फाइनेंशियल्स पे चर्चा करेंगे, आपको दिखाएंगे और किस प्रकार की ग्रोथ हो सकती है। देखिए, जो वर्तमान हालात हैं भारतवर्ष में, जिस प्रकार से सरकार बढ़ावा दे रही है मैन्युफैक्चरिंग को मेक इन इंडिया के तहत, अगर हम देखें केमिकल सेक्टर को तो हमने कवर कर लिया है। आज जो कंपनियां हैं जिनको हम ले रहे हैं वो है, पहली कंपनी है डिक्सन टेक्नोलॉजी और दूसरी कंपनी है हिंदुस्तान फूड्स लिमिटेड। तो इन कंपनियों पे हम चर्चा करेंगे कि क्या पोटेंशियल हो सकता है, पास्ट के कुछ परफॉर्मेंसेस देखेंगे, किस प्रकार की ग्रोथ रही है, क्या आगे भी आने वाले समय में ऐसी ही रहेगी, उस पर चर्चा करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम डिक्सन टेक्नोलॉजी के बारे में चर्चा कर लें। एक नज़र में हम इनके व्यवसाय के बारे में बात करें, कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स में एलईडी टीवी हो गई, होम अप्लायंसेज में अगर देखते हैं वॉशिंग मशीन्स हो गई, लाइटिंग सोल्यूशंस में अगर एलईडी बल्ब्स वगैरह जितने प्रकार की लाइटिंग्स होती है, मोबाइल फ़ोन्स हो गए, टैब हो गए, लैपटॉप्स हो गए, सीसीटीवीज़ हो गए, रिवर्स लॉजिस्टिक रिफर्बिशमेंट हो गए, मेडिकल में जितने भी रिक्वायर होती है वो सारे उपकरण बनाती है, सेटअप बॉक्सेस हो गए। तो इस तरीके के प्रोडक्ट का निर्माण करती है और अनेक प्रकार के जो है अगर देखें कंपनियां इनको जो है अपने ऑर्डर्स देती हैं बनाने के लिए, मैन्युफैक्चरिंग के लिए, ठीक है। समय दर समय ये कंपनी अपना एक्सपेंशन भी करती जाती है, साथ ही साथ अलग-अलग यूनिट्स भी लगाती जाती है। इसलिए आप देखेंगे कि इतने महंगे वैल्यूएशन पे भी इसमें बहुत कम गिरावट आती है, इतने बाज़ार के गिरने के बावजूद भी। अगर देखें मेक इन इंडिया के तहत गवर्नमेंट की तरफ से भी इनको सपोर्ट है, पीएलआई स्कीम के अंतर्गत आने वाली कंपनियां हैं तो उससे भी इनको इंकरेजमेंट मिल रहा है ताकि एक्सपोर्ट्स को ज़्यादा बढ़ावा मिल सके और मैन्युफैक्चरिंग यहाँ हो ताकि बहुत ज़्यादा रोज़गार का सृजन हो सके। डिक्सन का अगर हम आज प्राइस देखते हैं, करीब 12 बजे हैं, तो 5160 रुपये की प्राइस पे ट्रेड हो रहा है। साल का हाई लो अगर देखते हैं तो 2276 का लो बना के 6243 का हाई बना चुका है और अभी जो है 5100 पे ट्रेड कर रहा है, ठीक है। एक वर्ष में जो रिटर्न बचे हैं इतनी गिरावट के बावजूद भी 123% के रिटर्न मिल रहे हैं। जिन्होंने 6 महीने पहले निवेश किया होगा उनको करीब 20-21% के आसपास के रिटर्न मिल रहे हैं। market कैप देखते हैं 30,000 करोड़ के आसपास है, 2 की फेस वैल्यू रह गई है, स्प्लिट हो चुका है 10 से 2 के। 18 सितंबर 2017 को इसकी लिस्टिंग हुई थी। वर्तमान जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो निकल के आ रहा है 162 का, अर्निंग पर शेयर इकतीस रुपये पैंतालीस पैसे, प्राइस टू बुक रेशियो है 36 टाइम्स और डिलीवरी इसकी 46% के आसपास है और मामूली सा डिविडेंड भी पे करता है जो कि यील्ड निकल के आता है 0.02%। अब आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, मान लीजिए कुछ पास्ट के वर्षों के अगर हम नंबर्स देखते हैं, मान लीजिए सेल्स और प्रॉफिट वगैरह, तो देखिए 2012 में जो मात्र सेल्स हुआ करती थी 572 करोड़ की, 2021 में 6448 करोड़ की हो चुकी है टोटल रेवेन्यू, ठीक है।
इस प्रकार से प्रॉफिट अगर देखते हैं तो 2012 में करीब 7 करोड़ का लॉस जो हुआ करता था, उसके बाद से इसने पीछे मुड़कर नहीं देखा और उसके पश्चात 5 करोड़ का प्रॉफिट, 14 करोड़ का प्रॉफिट, 12 करोड़ का प्रॉफिट, 43 करोड़ का प्रॉफिट, अगले साल 48 करोड़ का, इकसठ, तिरसठ, एक सौ बीस करोड़, एक सौ साठ करोड़ फाइनेंशियल ईयर 2021 में। ओवरऑल अगर हम कंपाउंडिंग के हिसाब से देखते हैं तो 5 वर्षों की जो सेल्स ग्रोथ निकल के आ रही है वो 36%, मतलब सालाना जो है 36% के हिसाब से ग्रो कर रही है ये कंपनी। अगर प्रॉफिट ग्रोथ देखते हैं तो वो भी करीब 5 वर्षों का 36% के हिसाब से ग्रो हो रहा है। और रिटर्न ऑन इक्विटी भी देखते हैं, 5 वर्षों की 24% है जो कि एक अच्छी है। क्वार्टर्स के नंबर देखते हैं तो आप देख सकते हैं क्वार्टर वन से क्वार्टर टू में देखें, जहां सेल्स अट्ठारह सौ सड़सठ करोड़ क्वार्टर वन में थी, बढ़ के हो गई 2804 करोड़ की। और इसी तरीके से प्रॉफिट भी अगर देखते हैं, हालांकि ये कोविड का साल रहा है, अगर आप देखेंगे ओवरऑल तो ये भी प्रभावित हुई है कंपनी। इसी वजह से क्वार्टर वन में देखेंगे कि मार्च के, लेकिन अगर आप क्वार्टर फोर से क्वार्टर वन में देखेंगे तो यहाँ पे देखिए गिरावट है, लेकिन अगेन इसने जो है तेज़ी दिखाई है। आप देखेंगे प्रॉफिट अच्छा खासा निकल के आया है क्वार्टर टू में तिरसठ करोड़ का, जो कि क्वार्टर वन में था अट्ठारह करोड़ का और पिछले क्वार्टर में था यानी क्वार्टर फोर में चवालीस करोड़ का। इस तरीके से दोस्तों अगर जो दूसरी कंपनी की बात कर लें तो उसका नाम है हिंदुस्तान फूड्स लिमिटेड, जो कि एफ एम सी जी के लिए कई सारे अलग-अलग कंपनियों के लिए प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग करती है, सारा कुछ करती है। तो एक नज़र पहले हम बिजनेस में डाल लेते हैं। अब जैसे ब्रांड्स हो गए, नाइका हो गया, हार्पिक हो गया, रेड लेबल हो गया, ताजमहल हो गया, थ्री रोजेज हो गया, ब्रू इंस्टेंट हो गया, सनसिल्क हो गया, क्लिनिक प्लस हो गया, संतूर हो गया, शॉवर टू शॉवर हो गया, फॉरेक्स हो गया। इस तरीके की बहुत अच्छी लंबी रेंज है और टॉप के ब्रांड्स कंपनियां हैं। अगर आप देखें एरो, एरो ब्रांड हो गया, गैबोर हो गया, रिन हो गया, सर्फ एक्सेल हो गया, सर्फ एक्सेल हो गया, व्हील्स हो गया, कंफर्ट हो गया, डेटॉल हो गया, लाइजॉल हो गया, मॉर्टिन हो गया। बहुत लंबी रेंज है अगर आप प्रोडक्ट्स के देखेंगे। अगर देखें food and beverages, beauty and personal care, leather, sports, footwear and accessories, leather में आ जाते हैं जैसे बाटा जैसी कंपनियों के लिए भी ये मैन्युफैक्चरिंग करती हैं। होम केयर हो गया, हेल्थ एंड वेलनेस हो गया, पेस्ट कंट्रोल हो गया, इन सब के लिए जो है ये प्रोडक्ट्स बना के देती हैं। हिंदुस्तान फूड्स का अगर हम स्टॉक प्राइस देखते हैं 1823 के प्राइस पे ट्रेड हो रहा है, एक परसेंट की गिरावट है। और देखें 12 बजे के आसपास दिनांक 7 दिसंबर 2021 को अगर हाई लो देखते हैं साल का तो 900 का लो और 2578 का हाई, और करीब करीब देखा जाए तो मध्य में ट्रेड कर रहा है, इतनी गिरावट हो चुकी है। एक वर्ष में सिर्फ 90% के आसपास रिटर्न दिखाई दे रहे हैं, जबकि 6 महीने पहले जिन्होंने निवेश किया उनको करीब 12.5% का लॉस हो रहा है। पी रेशियो अगर देखते हैं 90 का है, अर्निंग पर शेयर बीस रुपये से ज़्यादा का है, price to book ratio 15 time से ज़्यादा का, और डिलीवरेबल है 78% के आसपास। दस रुपये की फेस वैल्यू है पर शेयर और 3,904 करोड़ की market कैप है, जो कि एक स्मॉल कैप कंपनी है। तो दोस्तों इस तरीके से आपको कुछ ध्यान देना है, गौर कीजिएगा कि जहां 2010 में, आज से ठीक 10-11 साल पहले 3 करोड़ की जो सेल्स हुआ करती थी, आज अगर देखेंगे 2021 में 1386 करोड़ का इनका टोटल राजस्व है इस वित्त वर्ष में।
इसी तरीके से हम सब कुछ स्किप करके हुए आ जाते हैं। अगर मान लीजिए नेट प्रॉफिट में तो करीब देखें 2014 तक तो लॉस ही रहा क्योंकि एक्सपेंशन वगैरह चल रहा होगा, और 2015 से प्रॉफिटेबल हुई और उसके बाद से फिर पीछे मुड़कर नहीं देखा, और 2021 के फाइनेंशियल ईयर में 36 करोड़ का जो है इन्होंने मुनाफा निकालने में कामयाब रहे, जो कि एक बेहतरीन है। इस तरीके से अगर हम कंपाउंडेड देखते हैं तो 10 वर्षों की जो सेल्स ग्रोथ रही है 80% के आसपास निकल के आ रही है, जो 5 ईयर की रही है 125% की, और जो प्रॉफिट ग्रोथ रहा अगर 10 वर्षों का देखते हैं 93% के हिसाब से ग्रो हुई है, और 5 वर्षों का 91%, और स्टॉक प्राइस सी अगर हम 5 वर्षों का देखते हैं 69, यानी कि करीब करीब देखा जाए तो एक बहुत बड़ा मल्टी बैगर रहा है। और रिटर्न ऑन इक्विटी अगर देखते हैं 5 वर्षों की 18%। अब इन दोनों कंपनियों में क्या रिस्क क्या है, देखिए पहली चीज़ तो आप ये समझिए कि अगर ऐसी कंपनियों में आप निवेश करते हैं, प्राइस जो भी हो, स्टॉक प्राइस जो भी हो, क्योंकि बाज़ार वैल्यू दे रहा है तो दे रहा है। जिस तरीके से भारतवर्ष में इन कंपनियों को प्रमोशन दिया जा रहा है, सहूलियतें दी जा रही हैं, काम करने के लिए जो फ्रीडम दिया जा रहा है, ताकि बड़ी-बड़ी कंपनियों के लिए अच्छे मैन्युफैक्चरिंग कर सके, इंटरनेशनल नेशनल दोनों प्रकार की। और साथ ही साथ रिस्क क्या हो सकता है, जैसे कि आ, हम कोई ठेका लेते हैं किसी चीज़ को बनाने के लिए, तो कभी-कभी समय दर समय हो सकता है किसी चीज़ के रॉ मटेरियल के प्राइस उसके बढ़ जाएं, चूँकि आगे तो हम उसी प्राइस पे उनको दे रहे हैं, लेकिन पीछे जहाँ से हम माल उठा रहे हैं कच्चा माल, उसमें अगर तेज़ी आ गई तो जो हमारा मार्जिन होगा उस पर बहुत फ़र्क पड़ जाता है। तो यही एक रिस्क हो सकता है। लेकिन अगर आप हिंदुस्तान फूड्स को ध्यान से देखेंगे, जिस प्रकार से उन्होंने अपने आप को डाइवर्सिफिकेशन किया है, हर साल कहीं ना कहीं अपनी यूनिट लगा रहे हैं, कहीं ना कहीं किसी के साथ टाई अप कर रहे हैं। इसी तरीके से डिक्सन टेक्नोलॉजी भी समय दर समय दूसरी जगह यूनिट लगा रही है, अनेक प्रकार के उसके पास कॉन्ट्रैक्ट्स हैं। तो ये सारी चीज़ें इन दोनों कंपनियों के लिए थोड़ा रिस्क ये हो सकता है कि एक्सपेंशन तो चल ही रहा है, साथ ही साथ वही कि जो इनकी जो इनपुट कॉस्ट होगी अगर वो बढ़ती है तो इनके मार्जिन पे प्रभाव पड़ेगा। परंतु इतना ज़्यादा चिंता करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि ग्रोथ ओरिएंटेड कंपनियां हैं। और रही बात, बहुत सारे लोग इस डर से निवेश नहीं करते हैं कि कुछ छोटी कंपनियां जो या बहुत वैल्यूएशन की महंगी कंपनियां हैं, अगर उन पे हम निवेश करें कहीं ऐसा ना हो बहुत बड़ी गिरावट आ जाए तो हमारा पैसे का लॉस हो जाए। देखिए, कंपनी ख़त्म नहीं हो जाएगी, आपके शेयर की क्वांटिटी ख़त्म नहीं हो जाएगी, है ना। सिर्फ प्राइस का फ्लक्चुएशंस होता है, वो भी शॉर्ट टर्म के लिए। तो होगा क्या ऐसे में, अगर ये कंपनी ख़त्म होती है तो बहुत सारी कंपनियों से इनका टाई अप पहले उनको ख़त्म होना पड़ेगा जिनके लिए ये प्रोडक्ट्स बनाती है। तो ये सारी चीज़ें भी ध्यान देने वाली बात है कि किसी बिज़नेस को समझें, किस ब्रांड के पीछे कौन सी कंपनियां हैं, तो ऐसी कंपनियां उनको जो है प्रोडक्ट्स बना के देती हैं।
तो यही कह सकता हूँ, बहुत बड़ा रिस्क नहीं है, लेकिन कभी भी एक साथ इन कंपनियों में पैसा ना डालें। जैसा कि हिंदुस्तान फूड्स है, एक स्मॉल कैप की कंपनी है, डिक्सन टेक्नोलॉजी है, वैल्यूएशन वाइज बहुत महंगी कंपनी है। तो इनमें एसआईपी मोड पे ही हर महीने कुछ शेयर्स लेते जाएं, धीरे धीरे एक समय के बाद आपके पास अच्छी खासी क्वांटिटी हो जाएगी और बढ़िया रिटर्न्स भी प्राप्त होंगे। बस यही कहना चाहूँगा। आपके भी कोई विचार हों, सुझाव हों इस कंपनी के प्रति, ज़रूर कमेंट बॉक्स में रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।